एक बार गौतम बुद्ध एक शहर में प्रवास कर रहे थे, उनके साथ कुछ शिश्य भी थे, एक दिन उनके शिश्य शहर में घूमने के लिए निकले, वे शहर में घूम ही रहे थे कि तभी शहर के कुछ लोगों ने उन्हें अपशब्द कहे, उनके बुरे शब्दों को शिश्यों को बहुत बुरा लगा और वे वापस लोट गए, बुद्ध ने देखा कि शहर से लोट कर आए उनके सभी शिश्य बहुत क्रोध में दिखाई दे रहे हैं, उन्होंने शिश्यों से पूछा, क्या बात है, आप इतने तनाव में क्यू है? तभी एक शिश्य क्रो यह तुम अच्छे व्यवहार की अपेक्षा रखते हो? दूसरे शिश्य ने कहा, इस शहर से तो अच्छे लोग ही होंगे. तब गौतम बुद्ध बोले, किसी जगह को सिर्फ इसलिए छोड़ देना ठीक नहीं कि वहां के लोग बुरा व्यवहार करते हैं, हमें तो कुछ ऐसा करना चाहिए कि जिस स्थान पर भी जाए, उस स्थान को तब तक नहीं छोड़े, जब तक अपनी अच्छाईयों से वहां के लोगों को सुधार न दे, हम जिस भी स्थान पर जाए, वहां के लोगों का कुछ न कुछ भला करके ही वापस लोटे. बुद्ध ने कहा, जिस प्रकार युद्ध में बढ़ता हुआ हाथी चारों तरफ के तीर सहते हुए भी आगे बढ़ता जाता है, ठीक उसी तरह उत्तम व्यक्ति भी दूसरों के अप्षब्दों को सहते हुए अच्छे कार्य करता रहता है. खुद को वश में करने वाले प्रानी से उत्तम कोई और नहीं हो सकता. बुद्ध की बात शिश्यों को अच्छी तरह से समझ में आ गई और उन्होंने वहां से जाने का इरादा त्याग दिया. तो इस कहानी से हमको ये सीख मिलती है कि जगह खराब नहीं होते. वहां के लो